तो शराबी सरकार के भरोसे हो या ना हो, लेकिन सरकार जरूर शराबियों के भरोसे दिख रही है। बहरहाल इस बीच में एक बहुत बड़ी खबर मिल रही है और उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को लेकर बहुत बड़ा फैसला लिया गया है। तीन महीने में भर्ती प्रक्रिया पूरी करने के आदेश दिए गए हैं। लखनऊ खंडपीठ ने यह फैसला दिया है। ABP Ganga ने खबर आपको बताई भी थी और आपको बताते हैं कि सामान्य वर्ग के लिए सतानवे नंबर कट ऑफ है, जबकि आरक्षित वर्ग के लिए नब्बे अंक है, यानी कि साठ पैंसठ फीसदी का ये, ये कट ऑफ है। तीन महीने में भर्ती प्रक्रिया पूरी करने के आदेश भी दे दिए गए हैं। यह खबर बहुत बड़ी है। और Uttar Pradesh के बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी जी इस वक्त ABP Ganga के साथ जुड़ गए हैं। सतीश द्विवेदी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका ABP Ganga पर।
जी नमस्कार।
सतीश जी, इस केस को लेकर, इस पूरे प्रकरण को लेकर आपको खूब घेरा जा रहा था, आपकी सरकार को, विपक्ष भी आप पर आरोप लगा रहा था, स्टूडेंट्स भी नाराज थे और वो नाराजगी थी कि कोर्ट तक मसला गया। अब आप लोगों को कामयाबी मिली है, आपके पक्ष में फैसला आया है, क्या कहेंगे इस पर आप?
आप जानते हैं कोरोना जैसे महामारी में भी राजनीति करने का अवसर नहीं छोड़ रहे हैं लोग। देखिए, कोर्ट में कोर्ट कोर्ट में मामला इसलिए गया था कि इस देश के किसी भी नागरिक को यह अधिकार है कि वो कोर्ट में जा सकता है। हम शुरू से कह रहे थे कि हम इस भर्ती प्रक्रिया को गुणवत्ता के पैमाने पर करना चाहते हैं। उनहत्तर हज़ार पदों के सापेक्ष बड़ी संख्या में अभ्यर्थी हैं। उन अभ्यर्थियों में से हमको उनहत्तर हज़ार को चुनना था। हम चाहते थे अच्छे प्रतिभावान योग्य शिक्षक हमको मिलें, ताकि जिस भविष्य को हम तैयार कर रहे हैं, जो Uttar Pradesh के नौनिहाल हैं, उनको अच्छे शिक्षक मिल सकें, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिल सके उनको। तो उसको लेकर के हमने मेरिट तय की थी और आज हमको प्रसन्नता है और मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ कोर्ट का, कोर्ट के फैसले का स्वागत करना चाहता हूँ कि आज माननीय न्यायालय ने सरकार के निर्णय पर मुहर लगाई है और शीघ्र ही, जैसे जब से पिछले तीन सालों में Uttar Pradesh में योगी सरकार आई है, लगातार जिस तरह से भर्तियां हो रही हैं, लगभग पचास हज़ार से ज़्यादा की शिक्षक भर्ती हमारे बेसिक शिक्षा विभाग में हो चुकी है।
हम्म,
उसी कड़ी में उनहत्तर हज़ार शिक्षकों को और भी हम अपने स्कूलों में भेज पाएंगे, जिससे हमारी बेसिक शिक्षा व्यवस्था और मजबूत होगी।
क्या आपको लगता है कि विपक्ष के लिए भी ये करारा जवाब है जो लगातार आपको कटघरे में खड़ा कर रहा था?
जी बिल्कुल, जब देखिए हमसे अभ्यर्थी मिलते थे, मैं तो हमेशा बात करता था और मैं कहता था कि देखिए मामला माननीय न्यायालय के पास है, निर्णय आने दीजिए। सरकार की मंशा है कि ये भर्ती प्रक्रिया जल्दी पूरी हो। अगर ये मामला न्यायालय में नहीं गया होता तो एक साल पहले ही ये उनहत्तर हज़ार शिक्षक स्कूलों को मिल गए होते। विपक्ष तो आ, सब समझते हुए, विपक्ष जानता है कि न्यायालय के मामले में सरकार कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकती, लेकिन उसके बाद भी बार बार ये विषय उठा रहे थे।
हम्म
वो कह रहे थे सरकार देर कर रही है, सरकार नहीं चाहती, लेकिन हमारी मंशा हमेशा से स्पष्ट थी। हम चाहते थे ये भर्ती प्रक्रिया जल्दी संपन्न हो, हमारे शिक्षक उनहत्तर हज़ार शिक्षक मिलें और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का जो संकल्प योगी सरकार ने लिया है, जिस संकल्प को लेकर ऑपरेशन कायाकल्प और मिशन प्रेरणा ये सब हम चला रहे हैं, उसमें सहयोग करने के लिए हमको उनहत्तर हज़ार शिक्षक और मिले।
हम्म हम्म।
इसके लिए हम आ, हम उतनी ही बेसब्री से प्रतीक्षा कर रहे थे इस परिणाम का जितना याचिका करता, और आज मुझे प्रसन्नता है कि ये प्रक्रिया हमारी आगे बढ़ने वाली है।
अच्छा, चूंकि डबल बेंच ने फैसला दिया सतीश जी, तो आपसे ये जानना चाहूंगा कि पहले सिंगल बेंच के पास ये मामला गया था, सिंगल बेंच से आपके पक्ष में फैसला नहीं आया, तो डबल बेंच की सुनवाई में आप लोगों की तरफ से ऐसी कौन सी दलीलें रखी गई कि ये आपकी तरफ झुक गया मसला? क्योंकि दलीलें तो सिंगल बेंच के सामने भी आपने वही रखी होंगी जो डबल बेंच के सामने रखी हैं, या कुछ अलग था?
नहीं देखिए, हम लगातार ये कहते रहे, ये बात जब आती थी कि कट ऑफ ऊंचा क्यों है, तो सरकार का पक्ष हमेशा ये था कि जब भी देखिए कट ऑफ जो तय होता है वह अभ्यर्थियों की संख्या के अनुरूप तय होता है। अब हम उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती निकाल रहे हैं और अगर उनहत्तर हज़ार ही हमको आवेदन मिलें तो सबकी भर्ती हो जाएगी।
हम्म
लेकिन जब अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा होती है पद के सापेक्ष, तो निश्चित रूप से हमको ऊंचा कट ऑफ रखना पड़ता है, क्योंकि हमको तो जो लोग जितने अभ्यर्थी हैं उसमें से दी बेस्ट चाहिए, अच्छे से अच्छे लोग हमको चाहिए।
हम्म हम्म
तो उन कारणों से ये कट ऑफ ऊंचा था और लगातार सरकार ये अपना पक्ष रखती रही। और मुझे प्रसन्नता है कि डबल बेंच ने सरकार के उस तर्क को समझा है। शिक्षा की गुणवत्ता के लिए जो हम प्रयास कर रहे हैं, हमारे प्रयासों को समझते हुए हमारे जो हमने व्यवस्था बनाई थी उस पर मुहर लगाई है,
हम्म। सतीश जी, आपके पक्ष में फैसला तो आ ही गया है, लेकिन विरोध तो किया गया था, विरोध विपक्ष भी कर रहा था, विरोध स्टूडेंट्स भी, अभ्यर्थी भी कर रहे थे, तो आपको विरोध के पीछे का क्या कारण लगता है?
हम इस निर्णय का स्वागत करते हैं।
क्या वो कंपटीशन वाली भावना, वो ज्यादा कट ऑफ वाली बात उनको उनको नहीं महसूस हो रही थी कि जितना ज्यादा होगा, क्योंकि संख्या अभ्यर्थियों की ज्यादा है और सीट्स कम है, तो ऐसे में कंपटीशन तो होगा ही ज्यादा, कट ऑफ भी ज्यादा होना चाहिए। तो आपको क्या कारण लगते हैं इसके पीछे, विरोध के पीछे?
बिल्कुल, आप देखिए, हम बरसों से हम लोग देख रहे हैं, जैसे जैसे प्रतियोगी परीक्षाओं में अभ्यर्थी बढ़ते गए हैं, कंपटीशन टफ होता गया है, कट ऑफ ऊंचे होते गए हैं।
हम्म
ये बातें सबको समझ में आती हैं, लेकिन फिर भी इस देश में एक, इस देश की व्यवस्था, न्यायिक व्यवस्था बहुत ही सर्वोत्तम न्यायिक व्यवस्था है। कोई भी व्यक्ति माननीय न्यायालय की शरण में जा सकता है। इसलिए जो लोग उस कटाफ के विरोध में थे वो न्यायालय गए, उनको अपनी बात रखने का हक था, वो हम लोगों से भी मिलते थे, हम भी कहते थे कि चूंकि मामला न्यायालय के पास है इसलिए हम इसमें कोई टिप्पणी नहीं कर सकते जब तक फैसला नहीं आ सकता। लेकिन आ, मुझे लगता है मेरी अपील यही है कि सबको इस बात को समझना चाहिए कि जब पदों के सापेक्ष अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा होगी तो कटाफ ऊंचा होगा, हमको परिश्रम करना पड़ेगा हमको अपनी जगह हासिल करने के लिए, और इस भर्ती को होने संपन्न होने देना चाहिए इस प्रक्रिया को, ताकि हमारे हमको उनहत्तर हज़ार शिक्षक मिल सकें, हमारी शिक्षा व्यवस्था और सुदृढ़ हो सके।
सतीश जी, डबल बेंच ने आखिर आपकी दलीलों में ऐसा क्या देखा जो सिंगल बेंच को नहीं दिखा? सिंगल बेंच ने क्यों आपके खिलाफ फैसला दिया?
अब मैं नहीं, मैं कोर्ट के किसी बेंच पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता, लेकिन हो सकता है कि कई बार चूंकि डबल बेंच में बहुत लंबी सुनवाई चली और हर एक पक्ष पर दलीलें सुनी गई, सभी तथ्य इकट्ठे किए गए, तो इस लंबी प्रक्रिया के बाद माननीय न्यायालय को ऐसा लगा कि सरकार ने जो रोड मैप तय किया है, सरकार ने जो व्यवस्थाएं बनाई हैं वो शिक्षा की गुणवत्ता की दृष्टि से उचित है, इसीलिए शायद सरकार के निर्णय पर मुहर लगी है।
हम्म। हम्म। सतीश जी, जब ये पूरा का पूरा प्रकरण चल रहा था, इस बीच में आप लोगों पर ये आरोप लग रहे थे कि आप आरक्षित वर्ग के खिलाफ हैं, क्योंकि कट ऑफ कम जो है वो चाहते थे कि 40 से 45 फीसदी के करीब हो, लेकिन आप 60 से पैंसठ फीसदी के करीब चाहते थे, तो ऐसे में आप पर उनके खिलाफ होने का भी आरोप लगा है।
नहीं नहीं, जो भी कोई भर्ती प्रक्रिया होती है तो उसमें आरक्षण के पूरे नियमों का पालन होता है और जो S C, O B C, S T के आरक्षण के जो मानक है उन सभी मानकों का पूरा करते हुए ये भर्ती की जा रही है। किसी तरह से किसी आरक्षित वर्ग के साथ किसी तरह का कोई अन्याय नहीं होने वाला है।
सतीश जी, क्या आपने इस पूर्व की सरकारों में भी ऐसा ही होता था कि सरकारें अपने अनुरूप जो मेरिट लिस्ट है या जो इसको बदल देती हैं, जो कट ऑफ है उसको अपने हिसाब से बदल देती है?
देखिए, कट ऑफ कभी परमानेंट नहीं हो सकता। मैंने आपसे कहा ना, एक समय था जब हाई स्कूल इंटरमीडिएट पास करने के बाद नौकरी मिलती थी सीधे, किसी तरह की कोई प्रतियोगी परीक्षा नहीं होती थी।
हम्म।
जैसे जैसे अभ्यर्थियों की संख्या बढ़ती गई, पदों की संख्या तो उस अनुरूप बढ़ी नहीं, तो फिर प्रतियोगी परीक्षाएं होने लगी। आज उनहत्तर हज़ार के सापेक्ष चार लाख से अधिक अभ्यर्थी आए थे तो ये कट ऑफ है। कल को मान लीजिए हम कोई पचास हज़ार की भर्ती निकालें और अगर बीस लाख अभ्यर्थी आ जाएंगे तो कट ऑफ और ऊपर जा सकता है, क्योंकि हम हमको अल्टीमेटली जब हम मेरिट पर भर्ती करते हैं तो ऊपर से ही हमको लेना है और सबसे अच्छे दी बेस्ट जो उनहत्तर हज़ार होंगे उन्हीं को लेना है, तो निश्चित रूप से कट ऑफ ऊपर जाएगा।
सतीश जी, इस बीच में जब जी।
नहीं तो हमारी स्क्रीनिंग करने का कोई मतलब नहीं निकलेगा। अगर हम 20 लाख लोगों की परीक्षा लें और फिर कट ऑफ बहुत नीचे कर दें तो फिर एक बड़ी संख्या हो जाएगी, फिर उनकी स्क्रीनिंग करेंगे।
हम्म। हम्म। क्या इस बीच में अभ्यर्थी आप लोगों से बात कर रहे थे, अभ्यर्थी अपनी बातों को रख रहे थे, क्योंकि रोजगार एक बहुत बड़ी समस्या है, हर कोई चाहता है कि उनको रोजगार मिले और वो भी नहीं चाहते थे कि ये भर्ती प्रक्रिया इतनी लंबी लटके। तो इस बीच में क्या बातचीत करने की कोशिशें हुई थी, अभ्यर्थियों ने आपसे बात की हो या आप लोगों ने अभ्यर्थियों से बात करने की कोशिश की हो कि वो कोर्ट में ना जाए?
नहीं नहीं बिल्कुल, देखिए मैं तो जब से मैंने देखिए हमारे माननीय मुख्यमंत्री स्वयं संवाद के पक्षधर रहते हैं, बहुत ही उदारता से किसी भी व्यक्ति से और किसी भी संगठन से, किसी भी प्रतिनिधिमंडल से मिलते हैं।
हम्म।
और मैंने भी जब से, मुझे तो अगस्त में आया इस विभाग में मंत्री के रूप में, मैंने जब से दायित्व संभाला कई बार तो बिना किसी अपॉइंटमेंट के जब भी आ, किसी प्रतिनिधिमंडल ने, अभ्यर्थियों के प्रतिनिधिमंडल ने मिलना चाहा, कभी ऑफिस में, रास्ते में, कहीं भी, मैंने हमेशा उनसे मुलाकात की, हमेशा उनसे बातें की।
हम्म।
लेकिन हम एक मामले में असमर्थ थे, क्योंकि जब से हम आए लगातार आ, मामला कोर्ट में था। हम अभ्यर्थियों से कह रहे थे कि आप धैर्य रखिए, माननीय न्यायालय का जो भी फैसला आएगा हम उस फैसले का स्वागत करते हुए आगे बढ़ेंगे।
हम्म। सतीश जी, एक आखिरी सवाल कि अमूमन ऐसा होता है कि जब कोई नाराजगी हो अभ्यर्थियों की, इनकी संख्या तो बहुत ही ज्यादा है, लाखों में है, तो ऐसे में अमूमन सरकारें स्टेप बैक कर लेती हैं, अपने कदम पीछे खींच लेते हैं, क्योंकि वो अभ्यर्थियों के साथ साथ वोटर भी हैं। तो आपको ऐसा नहीं लगा कि ये, ये नाराज हो जाएंगे आप लोगों से और जो वो चाहते हैं उनके मुताबिक ही आप काम करते हैं या चालीस से फीसदी का जो कट ऑफ है वही कर देते, तो आपके जहन में कभी ऐसा नहीं आया?
देखिए, योगी सरकार प्रदेश की पिछली सरकारों की तुलना में एक मामले में अलग है। योगी सरकार प्रदेश के दीर्घकालीन हित में काम करती है। योगी सरकार प्रदेश के दीर्घकालीन विकास को ध्यान में रख के काम करती है। योगी सरकार शिक्षा की गुणवत्ता को ध्यान में रख के काम कर रही है। उसी का परिणाम यह है कि आज जिन सरकारी स्कूलों में लोग अपने बच्चों को भेजना नहीं पसंद करते थे, आज इन तीन सालों में पचास लाख से अधिक हमारी छात्र संख्या बढ़ी है।
हम्म।
आज हम बच्चों को अच्छा यूनिफॉर्म दो सेट दे रहे हैं, जूते मोजे दे रहे हैं, बैग दे रहे हैं, किताबें दे रहे हैं और ऑपरेशन कायाकल्प और मिशन प्रेरणा के माध्यम से आज पूरे Uttar Pradesh की बेसिक शिक्षा की तस्वीर बदली है। आज पूरे प्रदेश में अभिभावकों का रुझान बढ़ा है, वो अपने बच्चों को परिषदीय स्कूलों में भेज रहे हैं।
सतीश सतीश जी, मैं बहुत जल्दी से आप जानना चाहता हूं कि क्या हमें आने वाले दिनों में आपके कैबिनेट के जो मंत्री हैं उनके बच्चे सरकारी स्कूलों में पढ़ते हुए दिखाई देंगे?
तो इस इस बात को इस बात को देखिए, ये ये स्पेसिफिक सवाल नहीं हो सकता केवल मंत्री के लिए, इसमें सबको जुड़ना पड़ेगा।
हम्म।
इसमें मंत्री, पत्रकार और और अधिकारी, ये किसी एक व्यक्ति के लिए बात नहीं। देखिए, हम तो ये कोशिश कर रहे हैं कि हमारे स्कूल ऐसे हों कि ज़बरदस्ती किसी को वहाँ ना भेजना पड़े, हर आदमी अपने बच्चे को वहाँ भेजना चाहे।
हम्म।
आखिर आज आईआईटीज़ में आप देखिए, जितने सरकारी जो आईआईटीज़ हैं वहीं पर तो लोग अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, कोई उनको ज़बरदस्ती नहीं भेज रहा है।
हम्म।
हम अपने स्कूलों को ऐसा बनाना चाहते हैं कि हर आदमी की पहली पसंद बने, वो अपने बच्चों को हमारे स्कूलों में भेजना चाहे।
हम्म। जी सतीश जी, आप एबीपी जी
इसीलिए हम गुणवत्तापूर्ण शिक्षक और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की बात कर रहे हैं।
ठीक है सतीश जी, आप ABP Ganga के साथ जुड़े हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन कहीं ना कहीं नेताओं को ही, कैबिनेट मिनिस्टर्स को ही ये मिसाल, ये नज़ीर पेश करनी होगी और उसके बाद फिर आम जनता में एक अच्छा मैसेज पहुंचता है, उन लोगों में अच्छा मैसेज पहुंचता है जो सोचते हैं कि प्राइवेट ही बेहतर है, सरकारी खराब है। बहरहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए अब हम रुक रहे हैं।
आप देख रहे हैं ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।